हेलो स्टुडेंट गुड मॉर्निंग मैं पवंसर आज आप लोगों के सामने एक बार फिर से क्लास 6 की हिस्ट्री का चैप्टर सेकेंड अर्लियस सोसाइटी इसको लेकर आया हूं बच्चो प्रिवियस वीडियो में मैंने आपको दे स्टोन इज के बिसे में बताया और मैंन भौते हैं दूसरा मिशोलेति के जिसको मध्व पाशारकाल बोलते हैं तीसरा आप पाशारकाल बोलते तो बच्चों मैं अज इस वीडियो में पहले आपका पैली ऑकी के जो की स्टार्ट वह फाई प्लेयाउन बीसी से तहन थैन थयो ने बीसी तक कि तो हम वीडियो को और अर्ली स्टोनेज, अर्ली मैन लेड आस लाइप सिमिलर तो अनिमाल, विद अनली दिफ्रेंज देखो बच्चो, पुराने समय को या आपको ये पहली अलिथिक एज को क्या बोला जाता था पहले? अर्ली स्टोनेज, और उस समय जो इनसानों का जीवन था, उस समय के जो मनुष्यों का जीवन था, वो एकदम जानवरों के जैसा था, वो इनसान जैसे जानवर रहते थे, खाते पीते थे, वह ही इनका भी तरीका था, बस दोनों में डिफ्रेंस क्या था? कि मनुष्य दो पायर पे चलता था, और अपने दोनों हाथ को काम करने के लिए यूज़ करता था, अब इसमें क्या चीफ फीचर से, इसकी मुख्य विशेस्ताएं क्या है, उस पे हम डिसकस करते हैं, कुछ पॉइंट्स आउट हेडिंग दिये गए आपको, हम वन बाई व मतलब होता है, जो उन्हें मार कर एक अठा करते थे, अर्ली मैन मूवड इन ग्रुप्स, पुराने समय के लोग किस में घूमते थे समू में, क्योंकि फ्राम वन प्लेश टू अनादर इन सर्च आप फूड, भोजन की तलास में एक समू में घूमते थे, क्योंकि वो डरते थे, कि हम अकेले जानवरों का सिकार नहीं कर सकते, His cheap source of food was hunting animals and gathering foods, उनका मुख्य भोजन ही यही था, या उनका जो cheap source था भोजन का वो यही था, कि वो जानवरों को मारते थे, उनको ही कठा करते थे, उनको मांस को कच्चा ही खाते थे, and gathering food, या फलों को जमीन पे गिरे रहत थे या पेड़ों पर से तोड़कर उसको इकठा करते थे, He moved along the rivers or valley, और वो कहां गुमते थे, नदियों के किनारे किनारे, ताकि उनको पीने के लिए पाने भी मिल सकते, आपको पता है बच्चों, कि without water, we cannot live, बिना पाने के हम जीवित नहीं रह सकते, इसी प्रकार उस समय क भी लोग आपके इसी में घुमते थे नदियों के किनारे, He lived the life of wanderer, वो इसलिए घुमनतू थे, wanderer मतलब घुमनतू, because क्योंकि it gave him security against wild animals, क्योंकि उसको क्या करती थे, सुरक्षा करती थे, जो wild animals थे, आज यहां रहते थे, कल वहां रहते थे, ताकि जानवरों के बीच में दापाएं, a group comprised of a few men, women and children, और इनके समय में कुछ men होते थे, कुछ women होती थे, और कुछ children होते थे, since he had not discovered fire until then, यह देपिये उस समय आखी खोज नहीं कर पाये थे, he ate his food रह, वो जो भी मांस होता था, चैफल होते थे, सबजी होती थे, सबको कच्चा ही खाते थे, he ate whatever he could like, flesh of animals and birds, fruit, flowers, seeds, roots, tubers, nuts, it is, मतलब कहने का मतलब है, वो जो भी चीजों को पाते थे, जैसे भी पाते थे, सारी चीजों को वो कच्चा ही खा जाते थे, इसलिए यह क्योंकि उनको उस समय आपके घ्यान नहीं थे, अब बच्चों मैं आपको इसका अगला points out, tools and weapon, नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा, तब तक के लिए आप लोग घर पर सेफ रहिए, सुरक्षित रहिए, और जो भी चीज़े आपको हर एक subject में पढ़ाई जा रहे हैं, तो उसको आप revise करिए, अगर आपको कहीं पर कोई तकलीफ हो रही है, तो आप comment के माध्यम से से कुए, इस वीडियो में इतना ही, that's all.